हेलो गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं शांति स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Gaon ki Shanti. और लेके अपने चेहरे पे स्माइल कर लीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब याद से बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन मिले। नवरात्रि की कोई भी वीडियो आप सबको अभी तक नहीं मिली है, उसके लिए मैं क्षमा चाहूँगी क्योंकि वीडियो बनी ही नहीं तो मैं कहाँ से आप सबके साथ शेयर करूँ। आज आ, मैं पता नहीं ये ब्लॉग जाएगा या फिर कल जाएगा, जब भी जाए। तो आज मैं कुछ सवालों के आप सबके जवाब देने वाली हूँ। तो ये बेसिकली एक प्रश्न का उत्तर देने वाला वीडियो है, जो भी होगा मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी। तो बहुत सारी चीज़ें जैसे कि आप लोग प्यार प्यार में पूछते हो, बहुत सारे ब्लेसिंग के रूप में और बहुत सारे टोंट के रूप में, बहुत सारे गलत कमेंट के रूप में। तो उसमें से बहुत सारे सवाल आते हैं बेबी को लेके और बहुत सारे सवाल एक मेरी प्यारी सी सब्सक्राइबर ने बार बार मेरे को पूछा है कि आपकी जो सीजेरियन ऑपरेशन हुआ था, फिर उसके बाद में आपको क्या क्या दिक्कतें आई थी, इसके ऊपर एक वीडियो बनाइए। और क्या उसमें कोई दिक्कत आई थी या फिर नहीं आई थी, ये भी मुझे बताइएगा। ऐसे उन्होंने बहुत सारी चीज़ें मेरे से सवाल पूछे, तो मैं सोचा कि चलो मैं एक वीडियो बना देती हूँ। और मेरे को बहुत सारे लोगों ने सजेस्ट किया IVf के लिए कि आपको अगर बेबी चाहिए, अगर आप मतलब इतनी परेशान रहती हो बच्चे को लेके तो आप वो करवा सकते हो। तो उस पर भी मैं बात करूँगी। तो बेसिकली मैं बहुत सारी टॉपिक पे आज बात करूँगी। तो पहले आ, मैं फ़र्स्ट डिलीवरी की ही बात कर रही हूँ। तो आप लोग पूछती हैं कि मतलब सिजेरियन डिलीवरी के बाद में क्या क्या प्रॉब्लम आती है। देखिए सर, हर एक लोगों की बॉडी अलग अलग तरीके से अलग अलग तरीके की है, तो अलग अलग तरीके की दिक्कतें आती हैं। और आजकल ना सिजेरियन ऑपरेशन तो एक मतलब ट्रेंड बन चुका है मैं कहूँ तो, जिसको देखिए। लेकिन मैं तो यही कहूँगी कि जो नॉर्मल डिलीवरी होती है वो बेस्ट होती है, क्योंकि आ, मतलब जो प्रकृति ने बहुत सारी चीज़ें बनाई हैं वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, वो सबसे ज़रूरी होता है और वो सबसे बेस्ट होता है जो हमारी प्रकृति ने हमारे बॉडी के साथ में हमारे सब कुछ जो संरचनाएं रची हैं। रही बात कि आजकल लोगों का खाना पीना, रहन सहन, पहले मतलब मेरी आजी दादी, मेरी आजी बोलती हैं कि वो जाते पे वो पीसा करती थी पूरे नौ महीने तक, गेहूँ पीसा करते थे, आटा जो घर से ही वहाँ पे बनता था उस टाइम पे, और उनको कोई डिलीवरी में कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। लेकिन अच्छा है कि हम डॉक्टर के पास जाएं और डॉक्टर भी जो है वो अच्छे तरीके से जो चीज़ें बताती हैं, क्योंकि आजकल के जो हम रहन सहन है कि लेट के फ़ोन चला रहे हैं घंटों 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 घंटों, एक्सरसाइज नहीं करते या चलते फिरते नहीं, बहुत सारे कॉम्प्लिकेट भी हो जाती है किसी के साथ में कि आप बेड रेस्ट मिल जाता है तुरंत ही लोगों को, तो वो ऐसी बॉडी हो चुकी है या फिर हमने अपनी दिनचर्या को ऐसे बना चुका है। तो आप मेरी बात करो कि मेरी डिलीवरी जो है वो सिजेरियन हुई थी तो मुझे क्या क्या प्रॉब्लम आई।
तो मैं पहले कुछ चीज़ें आपको यहाँ पे क्लियर करती हूँ कि मेरी डिलीवरी जो सिजेरियन हुई थी वो बहुत जल्दी हो गई थी। मैं मतलब मैं साढ़े सत्रह साल की रही होंगी तब मेरी सिजेरियन डिलीवरी हुई थी, इसलिए मुझे इतनी सारी दिक्कतें आई। पहली दिक्कत मुझे ये आई कि जब मुझे वहाँ पे टेस्ट के लिए लेके जाया गया तो उन्होंने बोला कि जो आपका मतलब बेबी है वो बहुत ऊपर है, मतलब बहुत ऊपर के साइड है, वो नीचे के साइड में नहीं आ रहा है और पेन मुझे स्टार्ट हो चुका था, बट फिर भी तो आपको सिजेरियन करना पड़ेगा, जो डॉक्टर है उन्होंने बोला। तो जो डॉक्टर ऑपरेशन ऑपरेशन करते हैं वो जेंट्स थे एक और एक लेडीज़ थी, ऐसा था। तो उन्होंने मेरे को बोला कि हम नहीं करेंगे इनका सिजेरियन बिकॉज़ ये बहुत छोटी हैं और इनमें ब्लड की कमी है, तो इसमें ब्लड बहुत वैसे होता है, बट कोई ऑप्शन नहीं था ऐसा, मतलब वहाँ पे बताया गया, जो चीज़ें मैंने सुनी है मैं आपको बता रही हूँ। तो मेरी सिजेरियन डिलीवरी हुई। उसके बाद में आप एक अच्छे हॉस्पिटल पहले चुनो और अच्छे डॉक्टर चुनो। सरकारी हॉस्पिटल में क्या होता है, मैं आपको एकदम लिटरली सच बता रही हूँ, आपका ऑपरेशन हो गया, राउंड पे एक बार चौबीस घंटे में डॉक्टर एक बार आता है, या बहुत आएंगे तो दो बार आएंगे, बस आपको कोई दिक्कत तो नहीं है, एक पर्ची लिए हैं, डॉक्टर को का मतलब अलग ही रहता है, सरकारी हॉस्पिटल में रुतबा रहता है भाई। आए उन्होंने, अच्छा ठीक है ठीक है, दूसरे वाले डॉक्टर जो उनके नीचे आते हैं उनको बोल दिया ये, ये फलाना ढिमकाना, चले गए। तो वहाँ पे आपकी देख रेख नहीं होती है उस तरीके से। प्राइवेट हॉस्पिटल में मैंने देखा है जब पैसे भले ही ज़्यादा लगते हैं, मैं इस यहाँ पे किसी हॉस्पिटल को प्रमोट नहीं कर रही हूँ, मैं बस आपको अपना अनुभव बता रही हूँ। और वहाँ पे क्या हुआ था कि चलो मेरे सिजेरियन हो गई, फिर वहाँ पे जब जिस दिन अब डिस्चार्ज मतलब वो बनता है कागज़, तो वो डॉक्टर को कम से कम पाँच मिनट देना चाहिए अपने हर एक पेशेंट को, उनको समझाना चाहिए कि आपको घर जाके क्या खाना है क्या नहीं खाना है, क्या पीना है क्या नहीं पीना है, कैसे रहना है, बेल्ट कैसे लगाना है, या बेल्ट कितना कंपलसरी है, या आप क्या कर सकते हो कितने दिनों के बाद, ये सब कुछ भी नहीं मुझे डॉक्टर ने बताया, मतलब एकदम जीरो, बस एक चार पे चार्ज, हाँ हाँ हो गया डिस्चार्ज का पेपर हो गया हो गया, चलो चलो घर चलो, बस इतना ही हुआ था। बस दवाइयाँ मुझे दी गई थी, वहाँ पे एक मरहम था जिसको लगाना होता था और बाकी सब जो दवाइयाँ थी खाने के लिए, और बेल्ट का उन्होंने कुछ नहीं बताया था, तो वो मैंने बहुत टाइम बाद लगाया, इसलिए मेरा पेट आप लोग देखेंगे मेरी पूरी बॉडी पे फैट बहुत कम होगा, लेकिन मेरी कमर और पेट के पास में मेरा फैट बहुत ज़्यादा, उस टाइम से जो फैट मैंने बर्न किया, मतलब जो मतलब हो गया था ना, वो कम नहीं हुआ मेरा वहाँ पे। रीज़न था कि मैंने वो नहीं किया। दूसरा, सास का होना, माँ का होना या किसी बड़े बुज़ुर्ग का होना घर में बहुत ज़रूरी होता है। मेरे घर में कोई नहीं था, मेरे मायके साइड से भी मुझे किसी ने कुछ नहीं समझाया, मेरे ससुराल पक्ष से भी नहीं, कुछ भी किसी ने नहीं बताया। तो मैं चावल खाने लगी, अजवाइन का पानी पिया जाता है, दांतों के लिए पान खा, मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारे मतलब चली आ रही हैं और जो जिनको मानना चाहिए। ये नहीं कि अरे सास बोल दियो पहले ज़माने की बातें हैं, बिल्कुल गलत हो आप लोग यहाँ पे। आपके जो जो चीज़ें बनाई गई हैं लाइक उसमें मसाला कुछ खाया जाता है, वो मैंने कभी टेस्ट भी नहीं किया है आज तक। मैंने जब मैं दूसरों का सुनती हूँ तो मेरा बहुत मन करता है बट मैंने कभी नहीं खाया है, मुझे किसी ने भी बना के नहीं खिलाया है। आ, ये ड्राई फ्रूट्स के कुछ हलवे बनते हैं वो मैंने कभी भी नहीं खाया है कभी भी नहीं। आज तक मैं इतनी बड़ी हो गई मैं एक बच्ची की इतनी बड़ी बच्ची की माँ भी हो गई बट मुझे नहीं मुझे मिला ही नहीं ना मेरे ससुराल में कभी मिला ना मेरे मायके में। एक बात बोल दी गई वहाँ पे ऑयली कम खाया जाने के लिए बोला जाता है। ये नहीं बोला जाता है कि आप पोषण वाली चीज़ें मत खाओ और ड्राई ड्राई फ्रूट्स आप खा सकते हो आप फ्रूट्स खा सकते हो। तो यहाँ पर मान लिया गया कि अच्छा कुछ भी नहीं खाना है ऐसा कुछ नहीं होता है ताकि वो फैट ना बने। चावल नहीं खाया जाता अगर आपके बड़े बुज़ुर्ग बोल रहे हैं कि उस टाइम पे तो मत खाओ स्किप करो उस चीज़ को क्योंकि ये चीज़ें मैंने मानी है कि जो हमारे आजी मम्मियाँ नानी बताया करती थी वो चीज़ कभी गलत नहीं होती हैं। हाँ उसमें आप थोड़ा बहुत बदलाव कर सकते हो लेकिन वो चीज़ें ना बहुत दूर तक सोचिए तो बहुत दूर तक। एक पान खिलाने की रस्म होती है और हमारे यहाँ पे जो जो जिनका पान का व्यवसाय है चौरसिया जी लोगों का वो पहुँचाए पहुँचाते थे। तो मैं बचपन में छोटी थी तो मैं देखती थी कि वो आती हैं पान लेके तो मुझे समझ नहीं आता था क्या। उससे हमारे दांत जो मज़बूत होते हैं, उसमें कोई नशे वाली, नशा वाला, ये जर्दा वाला पान नहीं होता है, वो पान के अंदर कुछ लगा के उसको कूच के थूक दिया जाता है, जिससे हमारे दांत मज़बूत हो जाए। प्रेगनेंसी के बाद एक चीज़ होती है कि हमारे दांत ना बहुत वीक हो जाते हैं और ये चीज़ सच है, ये आप मानिए। तो उसमें क्या होता है, उसको खाना नहीं होता, उसको आपको दांतों से, से दबाना होता है और उसको थूक देना होता है। वो पत्ते के ऊपर बस वो कत्था आई थिंक लगाया जाता है, मुझे पता नहीं है। तो वो सब चीज़ें मेरे साथ नहीं हुई या फिर कुछ भी नहीं हुआ मेरे साथ तो मेरी बॉडी ना बहुत ज़्यादा वीक हो गई। मतलब मैंने कुछ उस टाइम पे खाया पिया नहीं अच्छे से, बस वही दाल रोटी रोटी सब्जी, मीन्स कुछ भी सेवा ही नहीं हुआ मेरे बॉडी का, गर्म पानी पीने, ये सब चीज़ें मुझे बिल्कुल नॉलेज ही नहीं थी। मैंने कभी किसी का देखा ही नहीं था क्योंकि मेरे मायके में मतलब ऐसा कुछ कभी देखा नहीं था, ससुराल में मैंने देखा नहीं है, किसी मैं कहीं जाती है कुछ भी नहीं मैंने देखा था। तो इसलिए मेरी बॉडी उसी टाइम पे बहुत वीक हो गई, बहुत ज़्यादा वीक हो गई अंदर से, बाहर से तो पूरी स्वेलिंग हो गई। मैं 94 के जी की थी एक टाइम पे, मैं आपको बता दूँ, एक टाइम ऐसा था कि मेरी बॉडी ना ऑपरेशन के बाद पूरी फूलती गई, फूल जैसे लगा ना गुब्बारे जैसा हवा भर चुका है मेरे बॉडी में, तो ऐसा हो चुका था। तो इसलिए मुझे इतनी दिक्कतें आई। बाकी ऐसा नहीं है कि आपके सिजेरियन ऑपरेशन है, बहुत खुश हैं लोग। मेरी खुद की मतलब मेरी दीदी हैं, उनको हुआ है, मतलब बहुत सारे लोग हुआ है, मैं देखती हूँ और वो एकदम कोई दिक्कत नहीं है। मुझे भी ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। मुझे दो तीन दिक्कतें आई उसके बाद में। आ, फिर मैंने कंसीव किया रम्या, जब मैंने आज तक बताया नहीं है आप सबको, मैंने कंसीव किया जब रम्या दो साल की थी। फिर मेरा मतलब मिसकैरेज हो गया और वो टाइम मेरे ज़िंदगी के बहुत दुखद दिनों में से एक था, क्योंकि उसके बाद मैं जब बीमार पड़ी, मैं बोलती हूँ ना कि बहुत सारी चीज़ें मैंने झेली हैं अपनी ज़िंदगी में, तो वो जब मैं बीमार पड़ी ना तो मैं इतनी वीक हुई, मैं इतनी वीक हुई, मुझे मेरी, मैं बता नहीं पा रही, मैं अभी इतनी स्ट्रांग होकर आप सबसे बातें कर रही हूँ। तो बहुत सारी चीज़ें उस टाइम में झेली थी, उस पर मैं बात नहीं कर पाऊँगी, मेरे अंदर इतनी शक्ति नहीं है।
वो दौर गुजरा और आप लोग बोलते हैं IVf करवा लीजिए, क्योंकि मुझे लगता है कि दो बेबी इसलिए ज़रूरी हैं कि हम मैं रहूँ या ना रहूँ, अभी रम्या को नीड लगती है, अभी वो बोलती है कि हम मेरे भाई बहन हैं, मैं किसके साथ खेलूँ, मैं किसके साथ, आप तो गोलू मौसी, प्रियंका मौसी को कॉल कर लेते हो, उसके पास कुछ नहीं है। अगर मुझे आज कुछ हो जाएगा तो मेरे बच्चे के पास कोई नहीं है। तो दो बच्चे होते हैं तो ये रहता है कि बच्चे अपना सुख दुख कम समय, मुझे नहीं मैटर नहीं, डिपेंड नहीं करता है कि मुझे बेटा चाहिए, मुझे बेटी ही चाहिए, लेकिन मुझे चाहिए ये चीज़ है। मैं अब फिर से एक होता है ना, एक टाइम पे एक अंदर से वो होता है कि नहीं, हमें हर एक औरत को होता होगा I think कि हमें माँ बनना है और वो सारी चीज़ें, जैसे मैं भी बोल रही हूँ मैं ये नहीं कर पाई क्योंकि मुझे पता है कि मैं चीज़ों को कैसे हैंडल कर पाऊँगी, मुझे पता है कि अब मैं ये चीज़ें खुद बना सकती हूँ, खुद खा सकती हूँ। हाँ
हाँ।
तेज़ी से ले आ दे।
हाँ ये ले दी।
चलिए ठीक बेटे, एक हज़ार रुपये निकलनी है तो चेक करनी है बैलेंस।
ना।
अच्छा, बीच में रम्या के पापा आ गए, मेरे को कहीं जाना था तो अभी एटीएम से पैसे निकालने थे। तो क्या मैं बात कर रही थी, होता है ना रिदम टूट जाता है बात करने का। तो बाहर काम चल रहा है अभी और ये है चीज़ें, तो इसलिए मैं चाहती हूँ। तो आप लोगों ने मेरे को जो है वो सलाह दिया, उसके लिए बहुत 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 सारा शुक्रिया आप लोगों का। आप लोगों का सलाह मैं समझती हूँ कि चिंता है आप लोगों को मेरी और चाहते हैं, बहुत सारे लोग बोलते हैं दीदी बहुत लेट कर दिया। हाँ मैं समझ रही हूँ, लेकिन उसमें भी बहुत सारा रिस्क है। ऐसा नहीं कि मैं डॉक्टर से नहीं मिली, IVf के बारे में इस टॉपिक पे बात नहीं हुई, बहुत रिस्क है, बहुत सारे पैसे भी जाएंगे और बहुत रिस्की भी होता है। तो मैं अवॉइड कर रही हूँ अभी, लेकिन भगवान ना करे कि इस तरीके की चीज़ें हमें करनी पड़े, बट ऐसा करना पड़ेगा तो देखा जाएगा, तब की बात तब देखी जाएगी। और फिर कुछ लोग बोले हैं कि आप बहुत खुशनसीब हो, उनसे पूछो जिनको बेबी। मैं मानती हूँ कि मैं बहुत खुशनसीब हूँ, मेरे पास अरम्या है, मेरे पास बच्चा है, लेकिन फिर भी आजकल की परिस्थिति, समाज, चीज़ों को देख के लगता है कि नहीं भाई, एक दो बच्चे होने बहुत ज़रूरी हैं। तो ये ऑपरेशन से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें थी। अब तो बहुत सारी चीज़ें बदल चुकी हैं, सब लोग
फल ले लें। फल।
कौन चीज़ ले लें तो
बताओ। का? कितना सेब? एक किलो।
हाँ, एक किलो से ज़्यादा मत ले केला।
अकेला एक किलो।
हाँ, और कुछ तो मिलत नहीं खे।
अनार रख ले बा।
हाँ, अनार एकदम एक किलो ही तरह रहे देना, मत बंद करिए, हल्का सा बस खोल दें।
तो अभी अरम्या के पापा आ रहे हैं, जा रहे हैं तो कल के व्रत के लिए हो रही हैं तैयारियाँ और हमें कन्या खिलाना है। भले ही मैंने नौ दिन का व्रत नहीं रखा, लेकिन सब कुछ करेंगे हम लोग। तो वो शायद आप नवरात्रि की एक दो वीडियो देख पाएँगे, वरना इस साल तो मैंने नवरात्रि की कोई वीडियो नहीं अपलोड करी हुई है। अच्छा यहाँ पे ये कोई मेरे को रिव्यू करना था तो सबसे पहले ना मैं खुद पे लगा के ही आप लोगों को सजेस्ट करती हूँ। तो वही मैंने मतलब टेस्ट करने के लिए वो लगाया हुआ था कि कोई किसी तरह का मुझे दिक्कत तो नहीं हो रहा है। तो ये चीज़ें होती हैं। मैं ऐसे सजेस्ट नहीं करती हूँ, जो चीज़ें हार्मफुल होती है मैं सीधे उन लोगों को सीधे ना बोल देती हूँ कि मुझे करना ही नहीं है। तो इसलिए मेरी, मेरा बॉडी आजकल तो डॉक्टर इतने अच्छे हैं मतलब बात कर, बात करते हैं, सब कुछ आपको चीज़ें सजेस्ट करते हैं। अपने पेरेंट्स से पूछो, आप मतलब अपने रिलेशन में जो भी हैं, अब उस टाइम पे इतना फ़ोन वोन सोन का चक्कर नहीं था कि आप कॉल करो, उस टाइम पे पैसे कटते थे, एक रुपया मिनट, पचास पैसा मिनट, ऐसा कुछ था। तो नहीं चीज़ें मतलब नहीं कनेक्ट नहीं हो पाए, नहीं हो पाई और मतलब होता गया मेरे साथ जो गलत होना था। तो इसलिए मेरे को इतनी सारी प्रॉब्लम बहुत झेलनी पड़ी क्योंकि मेरे टाँकों में इन्फेक्शन हो गया था बाद में मतलब दस पंद्रह दिन के बाद में। फिर वो दवाइयाँ लगी तुरंत ही ठीक हो गया, लेकिन उसकी वजह से मुझे बहुत सारी दिक्कतें हुई और मेरा फ़ैट के लिए मतलब कि ऐसा नहीं कि मैं मोटी हूँ या मैं बहुत खाती हूँ, मैं, मेरा ना उसके बाद से मेरा वेट कम नहीं हुआ मतलब मैंने बहुत कम किया है, लेकिन फिर भी वो चीज़ें जो एक बार होता है ना, एक बार फैट जो इकट्ठा हो जाता है, फिर उसके बाद वो ठीक नहीं हुआ। तो ये सारी चीज़ें हैं और मुझे लगा कि ये वीडियो बनानी चाहिए, बहुत से लोगों के लिए हेल्पफुल होगी वीडियो। तो आप ऑपरेशन लेकिन हमेशा ये सोचिए कि ऑपरेशन एक सेकेंड ऑप्शन होना चाहिए। अपने बॉडी को अच्छे से रखो, अच्छा सोचो, अच्छा मतलब सोचो, अच्छा खाओ, अच्छा सोचो। होता है ना कि शिक्षा गर्भ में ही बच्चों को दी जाती है और ये बात सच है। उस दौरान आप जिस तरीके की चीज़ें फील करते हो आपके बच्चे के अंदर में, मैं एक बड़े बच्चे की मम्मी हूँ <laughs> जो है वो है। तो मुझे बहुत सारी चीज़ें अनुभव हो गई हैं। मुझे पढ़ाई लिखाई से रिलेटेड बहुत सारी कि अच्छा बच्चा एक दो साल का रहता है तो वो कैसे पढ़ पढ़ना पसंद करेगा या उसके अंदर क्या क्या चीज़ें, ये सब चीज़ें मैंने इतनी नज़दीक से ऑब्जर्व की है ना, क्योंकि मेरा एक ही मेरे पास बेबी था, मतलब है, और मैंने एक से मतलब एक को ही देखा है, उसकी हर एक चीज़, उसको बुक चाहिए तो मैंने ला के दिया है, उसको ये चीज़ चाहिए तो मैंने बेड पे उसको ये चीज़ दी। तो एक होता है ना पालना, एकदम पालना, जिसको एकदम परवरिश, एकदम पास से कोई चीज़ें, मतलब एक होता है कि आपके पास दो तीन बच्चे हुए हैं, फैमिली थोड़ी सी ज्वाइंट है, तो बच्चा आजी बाबा के पास है, दादा दादी के पास है, बच्चा बुआ के पास भी है, चाचा चाची के पास है। नहीं, मेरे साथ में मैंने अपने बच्चे को आ, मतलब या गोदी में लेके ही बड़ा किया है। मैं, मेरे को कोई रो रही है तो कोई उसको पूछने वाला नहीं है मेरे अलावा क्यों रो रही थी। और मैं ऐसे मैंने पाला है अपने बच्चे को कि शहर में भी नहीं हो कि चलो पार्क में आप टहलाने ले जाते हो, दो चार लोगों से आप बात कर रहे हो, अच्छा नहीं, उसको किसी ने कोई प्यार नहीं किया। वो गोदी में ही माँ की बड़ी हुई है, अपने माँ पापा को ही देखी है। मैं उसको वॉकर के अंदर डाल के जब वो थोड़ी सी बड़ी हुई थी तो मैं खा, मैं सोचती थी वो खेलती रहे वॉकर के में और मैं खाना बना लूँ। फिर जब उससे थोड़ी सी बड़ी हुई, बैठने लगी अच्छे से, तो मैं किचन के ही स्लैब के ऊपर उसको थोड़ा सा डरा के कि छुओगी तो जल जाओगी, उसको एक कटोरी चम्मच दे के मैं खाना बनाया करती थी और लालटेन जला के। तो मैंने बहुत ही स्ट्रगल से उसको पाला है, वो दिन मैं नहीं याद करना चाहती हूँ। उसके बाद में जब वो उससे थोड़ी सी बड़ी हुई तो वो समझने लगी चीज़ों को, तो मैं उसको, वो उसको पेपर फाड़ना बहुत पसंद था। उसको खिलौनों से मेरी बेटी कभी नहीं खेली है, अब इसका रीज़न मुझे नहीं पता है। पेपर फाड़ती थी, मतलब आप उसको दो कॉपी के पन्ने दे दीजिए, वो एक घंटा लगा देगी और चुप रहती थी एकदम शांत उस टाइम पे जब वो कागज़ ही फाड़ती थी, उतनी देर में मेरा खाना हो जाया करता था। तो इस तरीके से मैंने उसको किसी ने लिया नहीं है कि अच्छा चलो, उसको किसी ने प्यार नहीं दिया है, उसको बहुत सारा प्यार नहीं मिला है ऐसे कि दादी आजी का, फिर ऐसे मतलब नहीं मिला है। तो मैंने उसको इस तरीके से पाला है। फिर हम, फिर वो जैसे जैसे बड़ी होती गई, वो खुद ही इतनी मैं मतलब अरम्या को जो लोग देखते हैं पर्सनली थोड़ा भी जानते हैं, मैं बहुत कम लोगों से अरम्या को मिलाती हूँ। आप लोगों ने बहुत सारा लोग मुझे ट्रोल भी करता है कि नहीं लेके जाते हो वगैरह वगैरह चीज़ें, बट जिनके पास बेटी है ना वो समझेंगी मेरी फीलिंग को, बाकी कोई नहीं समझेगा कि बेटी को लेके नहीं जाते हो, आप सौतेली माँ हो, आप कैसी माँ हो, आप ये हो वो हो फलाना ढिमकाना। मुझे फ़र्क भी नहीं पड़ता है, सच में ऐसे कमेंट से कसम से नहीं फ़र्क पड़ता है। ऐसे दस भी आके घटिया लिख देते हैं तो, क्योंकि मुझे लगता है कि आ, मुझे पता है ना मेरे बच्चे के लिए क्या ज़रूरी है। तो मेरे बेटी को जो भी लोग थोड़ा सा भी जानते हैं वो बोलते हैं इतनी समझदार, इस एज में ग्यारह साल की एज में इतनी समझदार, इतनी समझदार बच्ची है, बहुत शांत है। तो क्योंकि उसने अपने, जैसे मैं बोल रही हूँ ना, मैंने स्ट्रगल, उसने भी मैं अपने माँ के साथ उसी तरीके से स्ट्रगल देखा है और वो चीज़ मतलब देख देख के वो बड़ी हुई है। वो रोंदू बच्चे में से बिल्कुल नहीं थी बचपन से ही। मेरे को भगवान कहे, भगवान यही गॉड गिफ्ट में ये मिला कि वो रोंदू नहीं थी। ऐसा नहीं था दिन में पेपे पेपे वाला बच्चा नहीं थी। आ, उसको दूध पिला दीजिए और वो मेरा ही जैसे वो दूध पीती थी। आ, एक साल दो एक साल तक तो मैंने उसको ऊपरी का भी दूध नहीं पिलाया था और मतलब ऐसा था, तो वो ऐसी बच्ची नहीं थी। और बॉटल तो उसने कभी पिया भी नहीं है। वो एक साल के बाद ग्लास से ही दूध पीना स्टार्ट कर दी, पानी पी पीने साथ साथ में दूध। और आज तक उसका वो रूटीन है कि वो दूध पीती है दो ग्लास रोज़, चाहे कुछ भी हो, भले ही कहीं जाती है तो नहीं बोलेगी कि मुझे दूध चाहिए, लेकिन घर पे उसको दो बार तीन बार आप दूध दीजिए तो वो जो हमने खाया वो खिलाया, हमने कोई एक्स्ट्रा अपने बच्चे को के लिए मैंने कभी नहीं किया है। मैं जो भी मुझे बोलिए कि ये बना दो वो बना दो, ऐसा मतलब नहीं होता है। लाड प्यार उस टाइम पे बहुत अच्छा लगता है, लेकिन आगे चलते हो जब आपके बच्चे बड़े होते हैं तो भिंडी नहीं खाते, अरे ये पालक नहीं खाता, लौकी नहीं खाता, बहुत सारे नखरे होते हैं बच्चों के। और वो चीज़ हमने पाली होती है, वो नखरा हमने खुद पाला होता है अपने बच्चों के लिए। आप देखिए मेरी बेटी सब कुछ खाती है, मैं तारीफ़ नहीं कर रही हूँ इसलिए क्योंकि हमने उसके लिए कुछ भी एक्स्ट्रा उसके लिए नहीं करा कभी कि अरे नहीं तो ये नहीं खाएगी तो तेरे लिए हलवा बना दूँगी, ये सब चीज़ें मैंने नहीं की है, मेरे से नहीं हुआ नहीं है या जो कहिए। क्योंकि मुझे ये लगा कि हमने जब वो थो, थोड़ी बड़ी हुई, जैसे हाँ दाल का पानी दे दिया, दाल वो रोटी मसल मसल की ये सब चीज़ें की, फिर हम सब्ज़ी उसको खिलाने लगे, कम मिर्ची मसाले वाली उस टाइम पे बनाती थी, तो वो धीरे धीरे सब्जियाँ खाने लगी। तो उसको बचपन में पालक खिलाया, बचपन में उसको लौकी खिलाई, करेली खिलाई, तो उसको कभी पता नहीं चला कि ऐसा इस चीज़ को ना बोलते हैं, अच्छा इस चीज़ को नहीं खाना है, तो वो खाती गई, वो खाती गई। फिर वो खाते खाते मतलब बड़ी हो गई, तो उसने कभी किसी चीज़ के लिए ऐसे नखड़े मुंह नहीं बनाती है। अब थोड़ी बड़ी हो गई है तो थोड़ी बहुत चूज़ी हो गई है अब उसको समझ, लेकिन पाँच छः साल तक वो करेली वरेली सब कुछ एकदम बहुत पसंद से खाती थी। तो बच्चों के लिए एक्स्ट्रा करो आप, अभी तो मैं देखती हूँ, ऐसा मैं नहीं कह रही हूँ, आपके प्यार करने का तरीका है, अपने बच्चों को खूब प्यार करो, बट वो घर की चीज़ें खिलाते खिलाते ना, अब हम लोग इतना चाय पीते हैं, मेरे घर में जितना चाय बनता है शायद ही, लेकिन मेरी रम्या कभी चाय नहीं पीती है, क्योंकि हमने उसको वो चीज़ें नहीं डलाई है। मैं देखती हूँ किसी के घर के छोटे छोटे बच्चे आते हैं, वो चाय पीते हैं, और मेरी आदत है कि मैंने चाय मैं नहीं देती हूँ, जैसे मेरे घर पे भी कोई बच्चा आ जाएगा और मैं नहीं दूँगी तो फिर वो उनके घर वाले, उनके पेरेंट्स बुरा मान जाते हैं कि अच्छा इन्होंने मेरे बच्चे को चाय नहीं दिया, और चाय को दुलार लोग समझते हैं कि बहुत अच्छी चीज़ें कर रहे हैं। थोड़ा सा खोल दो, बट मैंने कभी रम्या को चाय वगैरह की लत ही नहीं, मतलब मैंने दिया ही नहीं, तो उसको उसका टेस्ट ही नहीं, उसी टाइम पे मैं दूध दे देती थी शाम शाम के टाइम पे। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो बच्चे के लिए मतलब वीडियो मैंने कहाँ बना रही थी, चली गई मैं बेटी की अपनी तारीफ़ तारीफ़ों के पुल बांध दिए। और यूट्यूब पे ही कितनी छोटी सी थी जब मैं यूट्यूब पे आई थी, उसकी सारी मेमोरीज़ हैं मेरे पास, और देखते देखते वो बड़ी हो गई। तो मिलते हैं आप सबसे कल की वीडियो में। I hope कि आप सबको अच्छा लगा होगा। और ऐसा नहीं है कि मैं अपने बच्चे के बारे में नहीं सोच रही हूँ या सेकेंड बेबी के बारे में नहीं सोच रही हूँ, बट बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। मिलते हैं आप सबसे कल की वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।